दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, राजस्थान के कैंडिडेट्स के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है अपडेट निकल कर आ रही है उनकी एग्ज़ामों को लेकर, क्योंकि Rajasthan high court group D की जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर जो है अटकी पड़ी है और हाईकोर्ट द्वारा, रिक्रूटमेंट बोर्ड द्वारा इस एग्ज़ाम को यहाँ पर कंडक्ट नहीं कराया जा रहा है। यानी कि दोस्तों, जो राजस्थान हाईकोर्ट की जो वैकेंसी आउट की गई थी सत्रह अठारह के लिए, उसको अभी काफ़ी एक लंबा समय हो चुका है, जिसको लेकर अभी तक एग्ज़ाम डेट की कोई भी डेट ऑफिशियली यहाँ पर पब्लिश नहीं की गई है। पर दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी यहाँ पर आप सभी के लिए गुड न्यूज़ निकल कर आ रही है एग्ज़ाम डेट को लेकर, क्योंकि फाइनली जो ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम है उसकी डेट आप सभी को जल्द दिखने मिलने वाली है। कैसे दोस्तों, उसके बारे में मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, क्योंकि रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर, यानी कि दोस्तों रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर एक मीटिंग की गई है इस एग्ज़ाम को लेकर, क्योंकि जो सोर्सों की माने कि जो अपडेट निकल कर आ रही है लगातार इन चीज़ों को लेकर, और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आर्टिकलों में इस चीज़ की सुनिश्चित भी की गई है, उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों एक बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रही है, क्योंकि रिक्रूटमेंट सेल द्वारा यह अपडेट दिया गया है कि इस बार यानी कि जो वैकेंसी आउट की गई थी यहाँ पर सत्रह अट्ठारह के लिए, उसमें कम से कम ग्रुप डी, खाली यहाँ पर दोस्तों सिर्फ मैं ग्रुप डी की वैकेंसी की बात कर रहा हूँ, जिसमें कि जो फॉर्म अप्लाई हुए थे कैंडिडेट द्वारा, ये कम से कम जो अप्रॉक्स बताए जा रहे हैं तेईस से यहाँ पर जो है चौबीस लाख या पच्चीस लाख के बीच में बताए जा रहे हैं, जिसको लेकर अब हाईकोर्ट रिक्रूटमेंट बोर्ड जो है उन्होंने इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने के लिए कंपनी के थ्रू इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया जाएगा। और आप सभी को पता है कि इतनी बड़े लेवल पर जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर चाहे वो R R R S M S S B, चाहे वो आर पी एस सी ही बोर्ड करा सकती है। तो इन्हीं के बीच यहाँ पर जो है कुछ जो है यहाँ पर जो सूचना आ रही है कि जो रिक्रूटमेंट बोर्ड है इन दोनों कंपनियों से रिक्रूटमेंट बोर्ड की जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग को लेकर बात कर रही है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ अपडेट जो ऐसी निकल कर आ रही है कि जिसकी इसकी जो मीटिंग है वो फिर से एक बार यहाँ पर होने वाली है, जिसमें कि बताया जा रहा है कि यह फाइनल हो जाएगा यहाँ पर जो है राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा कि इस एग्ज़ाम को कौन सी कंपनी कंडक्ट करेगा। और जो एग्ज़ाम डेट को लेकर जो कंफर्मेशन निकल कर आ रही है वो आप सभी के लिए ये आ रही है कि जिस एग्ज़ाम को इतने लंबे समय तक होल्ड किया गया उसमें उम्मीदवारों के लिए कई सारे जो है अलग बेनिफिट भी निकल कर आएंगे, जिसमें कि कुछ हो सकते हैं कि पदों को भी इंक्रीज़ किया जाए और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीदवारों को इसके अंदर सेलेक्टिंग की प्रोसेस भी बताई जाए, जिसमें कि यहाँ पर जो आप सभी की वैकेंसी है उसकी भी यहाँ पर जो है वैकेंसी की पोस्ट है वो बढ़ सकती है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो वैकेंसी जो इतनी डिले हुई है, अब वो इसके रिगार्डिंग, इन कंपनियों के रिगार्डिंग ज़्यादा से ज़्यादा डिले नहीं होगी। और हो सकता है दोस्तों जो सोर्सों की माने की जो अपडेट निकल कर आ रही है कि यहाँ पर जो बताया जा रहा है कि राजस्थान की जो हाई कोर्ट ग्रुप डी की जो वैकेंसी है उसकी एग्ज़ाम डेट आप सभी को यहाँ पर सितंबर में देखने को मिल सकती है, यहाँ पर थर्ड वीक के अंदर। दोस्तों एक ऐसी अपडेट जो निकल कर आ रही है, इसके रिगार्डिंग दोस्तों मैं आप सभी को एक और यहाँ पर जो अपडेट दूंगा यहाँ पर सेकंड मीटिंग होने के बाद कि इसकी क्या पॉसिबिलिटी है और क्या यह दोनों कंपनियाँ इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगी या नहीं कराएगी, इसके रिगार्डिंग दोस्तों, क्योंकि यह एक अलग से अपडेट निकल कर आ रही थी जो आप सभी को बताना वो बहुत ही ज़्यादा जरूरी था, क्योंकि आप सभी के लगातार इन चीज़ों को लेकर कमेंट आते हैं। तो दोस्तों फाइनली ये अपडेट निकल कर आ रही थी जो हमारे चैनल के माध्यम से आप तक शेयर किया गया। हाईकोर्ट को लेकर दोस्तों ग्रुप डी की एग्जाम को लेकर जल्द ही आप सभी को कुछ लिए बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, इसलिए लगातार आप अपनी तैयारी पर लगे रहें। और जैसे ही दोस्तों इसकी डेट, एग्जाम डेट निकल कर आती है, आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से वो अपडेट शेयर किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।